आज के इस video में हम आपको बताएँगे कि आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत एक ऐसे नए सदस्य का नाम जिसका कि ayushman card नहीं बना है और लिस्ट में उसका नाम नहीं है, उस सदस्य का नाम हम कैसे शामिल कर सकते हैं। अभी तक आप किसी भी सदस्य का नाम खुद से अपने ayushman card की लिस्ट में शामिल नहीं कर पाते थे, लेकिन अब आप आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत किसी भी सदस्य का नाम खुद से ही शामिल कर सकते हैं, जिससे कि आप उसे ayushman card योजना का लाभ दिलवा सकते हैं। इसमें आपको सबसे पहले तो ayushman card के लिस्ट में उसका नाम जोड़ लेना है, फिर उसके बाद आप उस सदस्य का ayushman card बना सकते हैं और फिर उसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप उसे पाँच लाख तक का मुफ्त में इलाज भी करवा सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि आप आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत एक नए सदस्य का नाम कैसे शामिल करेंगे। इसके लिए आपको beneficiary dot N H A dot G O V dot in site पर आ जाना है। इस पोर्टल पर पहले सिर्फ ऑपरेटर द्वारा ही किसी भी नए सदस्य का नाम जोड़ा जा सकता था या फिर ayushman card बनाया और डाउनलोड किया जा सकता था, लेकिन अब आप इस पोर्टल पर खुद से ही ayushman card की लिस्ट में किसी भी सदस्य का नाम जोड़ सकते हैं और फिर उसका ayushman card बना सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आपको यह प्रोसेस कैसे करना है। इसके लिए आपको सर्वप्रथम इस बेनिफिशियरी वाले ऑप्शन पर चेक बॉक्स करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट मोबाइल नंबर फिल कर लेना है और फिर वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऑथेंटिकेशन मोड वाले ऑप्शन में आपको मोबाइल ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद मोबाइल पर ओटीपी जाएगा और आपको ओटीपी फिल करके नेक्स्ट कैप्चा फिल कर लेना है। कैप्चा जैसे भी कैपिटल या स्मॉल लेटर में है, आपको सेम वैसे ही फिल करना है। उसके बाद फिर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत लॉगिन कर चुके हैं। अब इसमें सबसे पहले आपको ayushman card की लिस्ट में नाम जोड़ने के लिए या फिर ayushman card बनाने के लिए या तो फिर ayushman card को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले अपना डिटेल्स फेच करवाना है। इसमें आप सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट आपको स्कीम में P M J A Y option रखना है। नेक्स्ट आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। इसके बाद search by family ID, Aadhaar number, name, location rural, location urban. आप किस तरीके से अपना डिटेल्स फेच करवाना चाहते हैं, आप जिस भी डाटा से अपना डिटेल्स फेच करवाना चाहते हैं आप उस पर क्लिक करें। फैमिली आईडी अगर आपके पास है तो आप फैमिली आईडी से कर सकते हैं, या तो फिर आधार नंबर या नाम से या लोकेशन के एरिया से। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ आधार नंबर फिल करेंगे। आधार नंबर फिल करने के बाद आपको इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपके परिवार में जितने भी सदस्य हैं आप सबका डिटेल्स देख सकते हैं, किसका ayushman card बन गया है या किसका पेंडिंग है या किसका बना ही नहीं है या आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब इसमें अभी तो हमें जिस भी सदस्य का नाम जोड़ना है उसके लिए हम सबसे पहले इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और फिर इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और फिर उस सदस्य के आधार से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपको ऑथेंटिकेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप अगर चाहते हैं तो परिवार के किसी भी सदस्य का ayushman card डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी हमें जो सदस्य का नाम इसमें ऐड नहीं है उसका नाम ऐड करने के लिए आपको इस add family member वाले ऑप्शन पर आना है। अब यहाँ पर आपको एक बार फिर से अपना ऑथेंटिकेशन करने के लिए कहा जाएगा। इसमें आप इस आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करेंगे और फिर वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपका फिर से केवाईसी किया जाएगा और फिर जिसके ज़रिए कि आप उस नए सदस्य का नाम ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको एक न्यू मेंबर का डिटेल्स फिल करने के लिए ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको उस मेंबर का नेम फिल कर लेना है, उसका जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है, वह कौन है, और नेक्स्ट उसका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है और उसके बाद सेलेक्ट आईडी टाइप। यहाँ पर आपको ayushman card में उस सदस्य का नाम जोड़ने के लिए किसी भी एक आईडी की ज़रूरत होगी जिसमें कि आपका government certified list of members होना चाहिए, या फिर पीएम लेटर हो, या फिर राशन कार्ड हो, या मैरिज सर्टिफिकेट हो, या बर्थ सर्टिफिकेट हो। तो इसमें से आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होंगे आप उसे लगा लेंगे। और साथ में ही आप यहाँ पर जिस आईडी प्रूफ को सेलेक्ट करते हैं उसका नंबर यहाँ पर आपको फिल कर देना होगा। नंबर फिल करने के बाद यहाँ अपलोड सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स में आपने जिस भी आईडी को सेलेक्ट किया है और उसका नंबर डाला है उसका पीडीएफ कॉपी आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद फिर अगर उसका आधार कार्ड बना है और आधार में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप यहाँ आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अदरवाइज अगर उसका आधार कार्ड नहीं बना है, आप फिंगर से या आइरिस से स्कैन करवा के उसको ऑथेंटिकेट करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से फिंगर से भी ऑथेंटिकेट करवा सकते हैं। इसमें आपका आधार कार्ड का होना कोई भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप आधार ओटीपी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको आधार नंबर फिल करके वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अदरवाइज़ अगर आप फिंगरप्रिंट या आइरिस स्कैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो उसके लिए आपके पास फिंगरप्रिंट मशीन या फिर आइरिस स्कैन वाली मशीन होना ज़रूरी है। तो हम आधार नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक किए हैं, हम आधार नंबर फिल के वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कॉन्सेंट आएगा, आप उसको रीड कर लीजिएगा और इस चेकबॉक्स पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपको इस अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद इस आधार कार्ड नंबर से लिंक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, आपको उस ओटीपी को फिल कर लेना है। इसके बाद कुछ इस तरह से उस पर्सन का डिटेल्स ओपन होकर आ जाएगा।
अब इसमें आपको इसके नीचे एडिशनल इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पर आ जाना है। नेक्स्ट ऑप्शन है do you have mobile number, इसमें आपको यस ऑप्शन रखना है और फिर उसके बाद मोबाइल नंबर फिल करके वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजी जाएगी, आपको उस ओटीपी को फिल कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट आपका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट है, रिलेशन सेलेक्ट है। नेक्स्ट आपको पिन कोड फिल कर लेना है। स्टेट आपका ऑटोमेटिकली सेलेक्ट है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट है, रूरल या अर्बन आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं या शहरी क्षेत्र से आते हैं ये भी आपका सेलेक्ट है। नेक्स्ट आपको सिटी का नाम सेलेक्ट कर लेना है और टाउन का नाम सेलेक्ट कर लेना है। नल इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन में सब कुछ डिटेल्स फिल करने के बाद नेक्स्ट यहाँ फोटोग्राफ वाले ऑप्शन में आपको जिस भी सदस्य का नाम जोड़ रहे हैं उसका लाइव फ़ोटो लेना ज़रूरी है। यहाँ की आपके पास कैमरा होना चाहिए और यहाँ से आप कैप्चर फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके पर्सन का लाइव फोटो ले लेंगे और फिर उसके बाद यहाँ नीचे इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा और आपको एक रेफरेंस नंबर दिया जाएगा। आपको उस रेफरेंस नंबर को नोट कर लेना है और भी पर्सन का नाम आप लिस्ट में जोड़ रहे थे उसका नाम लिस्ट में जुड़ जाएगा। उसके बाद आप वापस से होम पेज पर आकर लॉगिन करेंगे तो उस पर्सन का डिटेल्स है इस लिस्ट में मिल जाएगा और आप यहाँ से उसका ayushman card निकाल सकते हैं। इस तरह से आप किसी भी पर्सन का उसकी फैमिली लिस्ट में नाम ऐड कर सकते हैं और उसका ayushman card निकाल सकते हैं। इसके लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट video में। शुरू से अंत तक हमारा video देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको हमारी ये video अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा।